Hi everyone, welcome again in KBC Keshav Bhanu classes में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसे कि हम पढ़ रहे हैं Rajasthan Patwari के लिए रीजनिंग और मैथ, है ना। तो रीजनिंग में हमने काफ़ी टॉपिक कंप्लीट कर लिए हैं। आज हम नया टॉपिक लेने वाले हैं। एक वो टॉपिक है जिससे दो क्वेश्चन आपको एग्जाम में जरूर मिलेंगे और दोनों ही एकदम आराम से कर सकते हो यदि आप इस टॉपिक को अच्छे से समझ लेते हैं। छोटा सा टॉपिक है, जल्दी हम खत्म कर देंगे। अगर आप पिछले टॉपिक्स देने चाहते हो, चाहे मैंने सीरीज की बात करूं, चाहे डायरेक्शन की बात करूं, सबके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और थ्योरी दोनों अलग-अलग तरीके से मैंने अच्छे से पढ़ाए हुए हैं। आप जाके प्लेलिस्ट में जाएं, यदि आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो जाएं यूट्यूब पे सर्च कीजिए KESHAV BHANU CLASSES और वहां पे आपको प्लेलिस्ट मिल जाएंगी Rajasthan Patwari reasoning के नाम से, और उससे आप आराम से देख लीजिएगा। उसमें आपके लिए पूरी थ्योरी, कंप्लीट थ्योरी हम कराने वाले हैं, टोटली फ्री होने वाली है और एकदम अच्छे से उसी हिसाब से करा रहे हैं जिस हिसाब से एग्जाम में आपसे पूछे जाने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। ध्यान से देखना, LOGICAL ARRANGEMENT OF WORDS, है ना, शब्दों का तार्किक क्रम। शब्दों का तार्किक क्रम, शब्दों का मतलब क्या समझते हो आप? शब्दों का मतलब आपको कुछ वर्ड्स दिए होंगे, वर्ड्स कुछ भी हो सकता है, गाय बैल हो सकता है, अनाज हो सकता है, है ना, राजस्थान हो सकता है, बीकानेर, भारत, कुछ भी हो सकता है। आपको पांच छह वर्ड्स दे देगा इस तरह के क्वेश्चन में, पांच भी दे सकता है, छह भी दे सकता है। फिर आपको अपने सेंस के हिसाब से, अपने माइंड के हिसाब से उनका ऑर्डर बनाना होगा, वो ऑर्डर ही आपसे पूछा जाएगा। तो दो तरह के क्वेश्चन बनते हैं इसमें, उस ऑर्डर के हिसाब से दो तरह के क्वेश्चन बनते हैं। एक तो नियम, सिद्धांत या तार्किक क्रम वाले, ऐसे क्वेश्चन जिसमें आपको कुछ नियम लगाने पड़ेंगे। नियम साइंस से रिलेटेड हो सकते हैं, नियम पोस्ट से रिलेटेड हो सकते हैं, आपको कोई ना कोई नियम लगाना पड़ेगा। मैं जैसे आपको तीन वर्ड देता हूं, तीन वर्ड देता हूं, बचपन देता हूं, जवानी देता हूं, बुढ़ापा देता हूं, तो आप इसका ऑर्डर अपने माइंड में क्या सोच रहे होंगे? आप ये सोच रहे होंगे कि भाई सबसे पहले बचपन आता है, उसके बाद जवानी आता है, उसके बाद बुढ़ापा आता है। या फिर आपको दे दूं वन फाइव सेवन, ये तीन वर्ड दे दिए, तो आपके माइंड में क्या आता है? पहले वन आता है, फिर थ्री आता है, फिर सेवन। तो ये जो चीज है ना, जो आपकी तार्किक क्षमता को दिखाता है, वो चीज आएंगे तार्किक सिद्धांत वाले क्रम वाले में। और दूसरा क्या होता है, डिक्शनरी वाले। तो डिक्शनरी में क्या होता है, आपको डिक्शनरी के हिसाब से चलना होता है। डिक्शनरी के हिसाब से आप कुछ वर्ड्स दिए होते हैं, उसको अरेंज करना होता है कि भाई डिक्शनरी में पहला कौन सा वर्ड आएगा, दूसरा कौन सा आएगा, तीसरा कौन सा आएगा। तो दोनों की चर्चा करते हैं। पहले समझते हैं नियम, सिद्धांत व तार्किक क्रम वालों को, ठीक है सब। ये इस तरह का वो है पार्ट है जिस पे आपको जितनी ज्यादा प्रैक्टिस होगी ना, आप उतना ही बढ़िया कर पाएंगे। इसलिए मैं आपको लगभग हर टाइप का क्वेश्चंस कराने का प्रयास करूंगा जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तार्किक क्रम वाला करते हैं, पहला टाइप करते हैं, पहले टाइप के कुछ क्वेश्चंस कराता हूं, उससे आपको समझ में आएगा। जैसे एक क्वेश्चन मैं आपको देता हूं कि आपको दिया हुआ है साहब भारत, ठीक है साहब। दूसरा वर्ड दे दिया एशिया, ठीक है साहब। तीसरा वर्ड क्या दे दिया आपको, तीसरा वर्ड दे दिया मान लो बीकानेर, ठीक है साहब। चौथा वर्ड आपको क्या दे दिया, राजस्थान, राजस्थान। अब आपको बनाना है, इनको ऑर्डर में लगाना है। मैंने चार वर्ड्स दिए हैं आपको, चारों वर्ड्स को अपने हिसाब से आपको ऑर्डर में लगाना है। तो आप क्या सोचोगे कि यार ऐसा सोच सकता हूं कि सबसे पहले ये बात हो रही है स्थान की, तो सबसे बड़ा जो स्थान है वो है एशिया। मैं एशिया में सबसे पहले जाऊंगा, तो मैं कहूंगा भाई साहब एशिया है सबसे बड़ा, एशिया के अंदर क्या है, मेरा भारत है। एशिया के नीचे लिख दूंगा भारत, उस भारत के अंदर क्या है, भारत के अंदर राजस्थान है, और राजस्थान के अंदर मैं क्या कहूंगा, राजस्थान के अंदर क्या है, बीकानेर है। तो ये आपका ऑर्डर आ जाएगा, दिस इज योर ऑर्डर. आपको ऐसे क्वेश्चन दे देगा, कैसे देगा पूछने का प्रारूप भी बताता हूं। इसको ऑर्डर दे दिया एक, इसको नाम दे दिया दो, इसको नाम दे दिया तीन, इसको नाम दे दिया चार। अब आपको क्या कहेगा, आपको ऑप्शन नंबर ए दे देगा, मान लो क्या कि भाई तीन चार दो एक, ठीक है सब। ऐसे ऑप्शन नंबर बी दे देगा आपको, मान लो ऑप्शन नंबर बी क्या है, दो एक दो एक चार तीन, और तीस सी ऑप्शन दे दिया मान लो तीन दो एक चार, और चौथा ऑप्शन डी ऑप्शन आपको ये दे दिया कि भाई दो एक चार तीन चार, ये आपको दे दिया। तब आपको देखना है, पहले आप ऑर्डर बनाओगे ऐसे माइंड में, फिर इनका क्रम भी लिख लो। ये दो नंबर पे था सब, ये भारत एक नंबर पे था, और राजस्थान चार नंबर पे, और ये तीन नंबर पे। तो यही आपका आंसर हो जाएगा दो एक चार तीन, दो एक चार तीन, दिस इज योर आंसर. ये आपको टिक कर लेना है। तो पहली बात समझे आप कि किस तरह क्वेश्चन को अप्रोच करना है, किस तरह का क्वेश्चन पूछा जाएगा, ये दोनों चीजें आप पहले समझ लेते हैं तब हम आगे बढ़ेंगे, क्योंकि ये तो सबसे महत्वपूर्ण और बेसिक पार्ट है जो आपको समझना ही होगा। आसानी से हो जाएंगे क्वेश्चन, कोई ज्यादा बड़े डिफिकल्ट नहीं होते इसमें। अब कुछ क्वेश्चंस करते हैं, उससे आपको और ज्यादा समझ में आएगा। जैसे मैं एक क्वेश्चन और देता हूं, आप पहले वीडियो को पॉज करना, पॉज करके खुद देखना कि यार अपन से बनता है कि नहीं बनता। अपन से खुद से बनाने का ट्राई करोगे, हाँ यार फिर आपको कॉन्फिडेंस मिलेगा। गलत होगा तो कुछ सीख जाओगे और सही हो जाएगा तो कॉन्फिडेंस है, तो नुकसान कहीं नहीं है खुद से करने में। देखो क्वेश्चन क्या है, परिवार समुदाय, आपको वर्ड दे रहा हूं मैं, परिवार है एक, और दूसरा वर्ड क्या है, समुदाय है, समुदाय है। तीसरा वर्ड क्या है सब आपके क्वेश्चन आपके सामने है, सदस्य इलाका देश, सदस्य है, फिर उसके बाद इलाका है, फिर क्या है, देश है। तो ये आपका सामने क्वेश्चंस दिया हुआ है, ये सारे वर्ड्स हैं आपको। आपको देखो क्या है, परिवार समुदाय, सदस्य, इलाका और देश। तो ये अब आपके सामने क्वेश्चन है, आपको बनाना है। तो आप पहले क्या सोचते हो कि यार मैं सोचता हूं कि परिवार आ सकता है, समुदाय बन सकता है, सदस्य है, इलाका है, देश है, तो किससे क्या बनता है? तो मैंने सबसे छोटा देखा कि भाई सदस्य होते हैं, सबसे पहले सदस्य होते हैं हमारे परिवार में होते हैं, वो तो सदस्य कहाँ होते हैं? परिवार के अंदर होते हैं। तो सदस्य किसमें आएंगे? परिवार में आएंगे। अब भाई परिवार बनते हैं, खूब सारे परिवार हो गए, तो हमें उससे एक को एक क्या कह देते हैं, समुदाय कह देते हैं कि भाई इस समुदाय के लोग यहाँ रहते हैं, इस समुदाय के ये लोग रहते हैं। तो एक समुदाय में खूब सारे क्या होते हैं, परिवार होते हैं। तो परिवार के बाद से क्या बनता है, समुदाय बनता है। अब समुदाय से क्या बनेगा, ये देखो परिवार हो गया हमारा, सदस्य हो गया, समुदाय हो गया, इलाका और देश। अब समुदाय से आपका क्या बनेगा, इलाका बनेगा। एक समुदाय के लोग इस इलाके में रहते हैं, राजस्थान में राजस्थान समुदाय के लोग रहते हैं, तो वो एक इलाका बना देंगे। और ऐसे खूब सारे इलाका मिलके ही हमारे सामने क्या बनाएंगे, एक देश बनाएंगे। तो I hope आपको थोड़ा थोड़ा आ रहा होगा समझ में, आप समझ पा रहे होंगे कि आखिर कहना क्या चाह रहे हैं। सदस्य, परिवार, समुदाय, इलाका और देश, इस तरह आपके क्वेश्चंस आएंगे। तो I hope समझ गए होंगे। अब इसका प्रॉपर क्वेश्चन मैं अगले वीडियो में दूंगा, जब हम खूब सारे क्वेश्चंस करेंगे। हमारे करने का सिंपली एक ही तरीका होता है, पहले हम एक क्लास में, दो क्लास में, जितने भी क्लासेस में हो सकता है उतने में हम थ्योरी पढ़ते हैं। अच्छे से थ्योरी कंप्लीट करने के बाद उनकी प्रैक्टिस क्वेश्चंस में करते हैं। तो अगले जो पार्ट आने वाला है उसमें हम क्वेश्चंस करेंगे। अभी मैं आपको समझाना चाहता हूं, आपको बिल्ड करना चाहता हूं मेंटेलिटी, जिससे कि आप इस तरह क्वेश्चन को डील कर पाएं। प्रॉपर क्वेश्चन आपको अगले लेक्चर में मिल जाएंगे, ठीक है सब। और क्वेश्चन देखते हैं, आपको ये क्वेश्चन दे रहा हूं, बच्चा, डॉक्टर, बीमारी, दवाई, अस्पताल। क्या कह रहा हूं, बच्चा है साहब, बच्चा है, डॉक्टर है, डॉक्टर है, दवाई है, दवाई है, अस्पताल है, अस्पताल है, अस्पताल है, और कोई वर्ड रह गया देखता हूं। बच्चा, डॉक्टर, दवाई, बीमारी, बीमारी, बीमारी। अब ये आपके सामने क्वेश्चन है, आपको सोचना है, पहले वीडियो को करना है पॉज, फिर उसके बाद आपको जाना है आंसर की तरफ। देखो अब क्या है, बच्चा है, बच्चे के साथ डॉक्टर है, दवाई है, अस्पताल है, बीमारी है। मैं सोचता हूं यार दवाई है, दवाई तो डॉक्टर देता है, डॉक्टर होता कहाँ है, अस्पताल। अस्पताल में हम कब जाते हैं, जब बीमार होते हैं, और बीमार होने वाला यहाँ व्यक्ति क्या है, बच्चा है। तो मेरे माइंड में एक कहानी सी बन रही है, वही कहानी यहाँ उतार देनी है कि बच्चा था साहब, एक बच्चा था, वो क्या हो गया, उसे क्या हुई, कोई बीमारी हुई। अब वो बीमारी हुई तो कहाँ गया, अस्पताल गया। अस्पताल में उसको कौन मिला, अस्पताल में भाई साहब को मिले हैं एक डॉक्टर, और डॉक्टर ने क्या दे दी, दवाई दे दी। ये आपका आंसर हो गया, है ना। अब दवाई की जगह इलाज दे देता तो दवाई डॉक्टर क्या कर देता, इलाज कर देता, है ना। ऐसे ही अस्पताल की जगह क्लिनिक दे देता तो क्लिनिक डाल देते हैं यहाँ पे। मान लो अस्पताल नहीं देता तो अस्पताल को हटा देते, बीमारी के बाद डॉक्टर के पास गया, डॉक्टर से दवाई ली। तो इस तरह के, के तार्किक क्रम के ऑर्डर के क्वेश्चंस होते हैं जो आपको करने होते हैं। अच्छे अच्छे क्वेश्चन से अच्छे अच्छे जितनी प्रैक्टिस कर लोगे ना उतना ही आपके लिए बेहतर हो पाएगा। अगला एक और क्वेश्चन देता हूं आपको, देश, जिला, राज्य, ग्राम, महाद्वीप। देश, जिला, एक देश है, फिर जिला है, फिर मैंने कहा ग्राम है, ग्राम के बाद महाद्वीप है, एक वर्ड और रह गया, अभी मैं बताता हूं आपको क्वेश्चन, है ना। महाद्वीप है, राज्य है, राज्य है। तो अब देखो आपको सिंपल सा यदि ऑर्डर पता होगा तो आप बना देंगे, कोई प्रॉब्लम आने वाली बात ही नहीं है। आपको पता है सबसे छोटा क्या होता है, ग्राम, यानी ग्रामों से मिलकर क्या बनेगा, एक जिला बन जाएगा, और जिलों से मिलकर क्या बन जाएगा, एक राज्य बन जाएगा, और राज्य से मिलकर एक क्या बन जाएगा, देश बन जाएगा, और काफी देशों का समूह ही क्या कहलाता है, महाद्वीप कहलाता है, चाहे एशिया महाद्वीप हो, अफ्रीका महाद्वीप हो, जो हम चर्चा करते हैं। तो ये इस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। I hope आप समझ पा रहे होंगे। इन क्वेश्चंस को अच्छे से लिखें, नोट्स बनाएं, क्योंकि नोट्स ही आपको अंतिम वक्त में काम आने वाले हैं। आप समझ पा रहे होंगे जिस तरह क्वेश्चन है। और क्वेश्चंस कराता हूं मैं आपको, काफी क्वेश्चंस कराऊंगा ताकि एक बार थोड़ा सा माइंड में बैठे आपके। जब तक आप बैठा नहीं पाओगे ना इसको, तब तक क्वेश्चन गलत हो जाएंगे, और छोटी सी एरर के कारण ये क्वेश्चन गलत हो जाते हैं। फिर हम आगे जो पार्ट है डिक्शनरी वाला उस पर डिस्कस करेंगे। मैं क्वेश्चन देता हूं, तूफान बाढ़, तूफान बाढ़ वर्षा क्षति, ये आपके सामने क्वेश्चन है। एक और वर्ड है, देख लेता हूं, तूफान वर्षा बाढ़ क्षति, या फिर उसके बाद क्या आएगा, मानसून, मानसून। तो अब ये अब क्वेश्चन है। अब सोचो इसको तार्किक क्रम बनाना सोचो कि यार क्या हुआ होगा कि भाई सबसे पहले क्या क्षति हो जाती है क्या, क्या वर्षा हो जाती है क्या, बाढ़ हो जाती है क्या, तूफान आता है क्या, मानसून आता है। तो देखो वर्षा होने के बाद ही तूफान आता है क्या, नहीं। तूफान आने के बाद क्या होती है, वर्षा होती है, वर्षा के बाद बाढ़ आ जाता है। कभी-कभी ऑप्शन से चेक हो जाएगा, आपको पता है वर्षा के बाद ही क्या आएगा, बाढ़ आएंगी। नहीं समझ में आ रही कहानी तो कैसे करोगे, वर्षा है, वर्षा के बाद ही क्या आएंगी, बाढ़ आएंगी। तो ऐसा ऑर्डर, ऐसा क्वेश्चन जहां पे वर्षा को पहले रखा हुआ है बाढ़ से, वो ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा। तो कई जगह आपको ऐसा फायदा मिलेगा, मैं आपको क्वेश्चन कराऊंगा तब आपको मिल जाएंगी वो चीजें।
ऐसे भी है कि क्षति वर्षा से पहले तो हो नहीं सकती, किसी का क्षति तूफान से ही पहले, ऐसे कैसे हो सकता है? तूफान आएंगे, वर्षा आएंगी, बाढ़ आएंगी, उसके बाद क्षति लास्ट में होने वाला है। अब इसका ऑर्डर बनाने की कोशिश करते हैं कि भाई क्या रहा होगा। सबसे पहले मानसून आएगा, मानसून के समय क्या आया? तूफान आया, तूफान में क्या आई? वर्षा हुई, तूफान में क्या हुआ? वर्षा हुई, और वर्षा में क्या कारण क्या आ गई? बाढ़ हुई, जिसके कारण खूब सारी क्या हो गई? क्षति हो गई। ये आपका आंसर आ गया, ये आपका ऑर्डर है कि मानसून, तूफान, वर्षा, बाढ़, क्षति, ये आपके ऑर्डर में क्वेश्चंस मिलेंगे। इस तरह के क्वेश्चंस होते हैं, बहुत प्यारे प्यारे क्वेश्चन है। और करते हैं, एक और क्वेश्चन आपको कराता हूं मैं। क्वेश्चन नंबर अगला क्या हो गया? चार हो गया था क्या तीन हो गए थे? क्वेश्चन नंबर पांच, आपके कोई ऑप्शन है पुलिस, अच्छे से समझना इसको, एकदम कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, आसान क्वेश्चन होते हैं। पुलिस, दंड, अपराधी, न्यायमूर्ति, दंड, अपराधी, अपराधी, न्यायमूर्ति, न्यायमूर्ति। अगला क्या है? अगला है एक और वर्ड है फैसला, फैसला। तो ये आपका क्वेश्चन है। और कोई वर्ड है क्या देखते हैं इसमें। आ, न्याय हो गया, सब हो गया, मानसून, ठीक है, सॉरी, पुलिस, दंड और ये सब आपको बता दिया। अब आप सोचिए, आप अपने हिसाब से बनाने की कोशिश कीजिए तो आपको समझ में आ रहा होगा कि सबसे पहले पुलिस तो नहीं आएगी, सबसे पहले अपराधी नहीं होगा, क्या सबसे पहले न्यायमूर्ति आएगा, क्या फैसला आएगा, क्या दंड होगा। तो आपको सबसे पता है कि पहले कौन आता है, अपने जो आता है वो अपराधी आता है। अपराधी को पकड़ने कौन आएंगी? पुलिस आएंगी। पुलिस उसको कहाँ ले जाएंगी? न्यायमूर्ति यानी जज के पास लेके जाएंगी। न्यायमूर्ति उसको दंड नहीं देगा, न्यायमूर्ति फैसला देगा अपना, दंड नहीं देता, कभी रिहा भी तो करता है। जो फैसला है उसके बाद उसके अनुसार उसको क्या मिल जाएगा? दंड मिल जाएगा। तो ये क्वेश्चन है, ये इस तरह क्वेश्चन है। गलती हो जाती है काफी बार, परंतु ऑप्शन भी कैंसिल किया करो जहां पे कुछ अलग हो कि आप पता चला न्यायमूर्ति आगे लिखा हुआ है पुलिस से, तो वो अपने काम का नहीं है ना, इतना तो हम बेसिक सेंस लगा सकते हैं। तो अपराधी था, उसको पकड़ के पुलिस लेके गई, पुलिस न्यायमूर्ति के सामने पेश किया, न्यायमूर्ति ने फैसला दिया और उसको दंड मिला उस हिसाब से। एक और क्वेश्चन कराता हूं आपको अच्छा सा, जिससे आपको समझ में आएगा कि और कुछ चीजें भी होती है। जैसे एक क्वेश्चन आपके सामने है, मीटर, सेंटीमीटर, सेंटीमीटर। अब देखो ये क्वेश्चन मैथमेटिक्स से थोड़ा सा रिलेटेड हो गया, किलोमीटर, किलोमीटर। अगला जो ऑप्शन है वो है डेसीमीटर, डेसीमीटर। तो ये क्वेश्चन है, आप अपने हिसाब से बनाने की कोशिश कीजिएगा। फिर उसके बाद एक क्वेश्चन आपको दूंगा, देखते हैं कौन बच्चा कमेंट बॉक्स में उसका आंसर दे पाता है। तो देखो अब आपको पता होना चाहिए कि भाई कौन किससे बड़ा होता है। तो ऑप्शन कैंसिल करना हो तो आपको पता है मीटर के बाद क्या आएगा, किलोमीटर, सेंटीमीटर के बाद क्या आता है, मीटर। कंफ्यूजन कहां हो जाता है, डेसीमीटर में हो जाता है, वो अब आप ध्यान रखिएगा। सबसे छोटा क्या होता है, सेंटीमीटर। सेंटीमीटर उसके ऊपर कौन है? डेसीमीटर। कौन है साहब? डेसीमीटर। डेसीमीटर हम बहुत कम यूज लेते हैं, इसलिए हमारे थोड़ा माइंड में कम रहता है। डेसीमीटर के ऊपर क्या है? मीटर। मीटर के बाद क्या है? किलोमीटर। ये चीज आपको पता होनी चाहिए, यही चीज आप सीखोगे कल के क्वेश्चंस में। कल के क्वेश्चंस में इसी तरह के कुछ कुछ चीजें आप सीखोगे, चाहे पोस्ट की बात हो कि जनरल पहले आता है, कर्नल पहले आता है, है ना, या फिर कोई साइंस की चीजें हो, या फिर कोई आ, अपने प्रधानमंत्री के ऑर्डर्स हो, ये सब चीजें आप क्वेश्चंस के साथ ही मैं सिखाऊंगा। इस थ्योरी वाली क्लास में तो केवल आपको ये बताना चाहता हूँ कि भाई कैसे पकड़ना है क्वेश्चन, और जब क्वेश्चन पकड़ में नहीं आए तो कैसे करना है। बाकी हम थ्योरी और अच्छे से कल क्वेश्चन के साथ पढ़ेंगे। काफ़ी ऑर्डर बन सकते हैं यार, कुछ भी साइंस का ऑर्डर बन सकता है, है ना, और नंबर्स का ऑर्डर बन सकता है। तो जो ये ऑर्डर वाला होता है ना, वो पार्ट फर्स्ट है। तो पहला आंसर क्या आ गया? सेंटीमीटर, सॉरी हाँ, सेंटीमीटर, डेसीमीटर, मीटर और kilometre. This is your answer, ये आपका आंसर हो गया। अब एक क्वेश्चन मैं आपको देता हूं, देखते हैं कौन बच्चा बना पाता है। उस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में देना। वो सिंपल क्वेश्चन है, आपका भी कॉन्फिडेंस बढ़े ताकि आपको भी समझ में आया कि नहीं आया ये भी हम चेक कर पाए, ठीक है। आंसर जरूर देना आप। <coughs> क्वेश्चन क्या है साहब? क्वेश्चन है जन्म, बचपन, सॉरी जन्म, वृद्धावस्था, थोड़ा बड़ा है जन्म, दूसरा वृद्धावस्था, वृद्धावस्था। अब हिंदी में कभी कभी प्रॉब्लम आ जाएंगी तो इंग्लिश भी देखो आपके पास तो दोनों आती है। प्रौढ़ व्यवस्था, प्रो, हिंदी में प्रॉब्लम हो जाती है कभी कभी काफी ज्यादा। प्रौढ़ व्यवस्था, प्रौढ़ अवस्था, ठीक है। फिर बचपन, एक और ले लो बचपन, एक और मैं आपको देता हूं बाल्यावस्था और वृद्धावस्था ना, बाल्यावस्था, बाल्यावस्था। तो ये वर्ड है, इसको ऑर्डर में देना है आपको, चाहे नंबरिंग दे देता हूं एक दो तीन चार पांच। तो आपको ऑर्डर बताना है कि भाई सबसे पहले एक, फिर उसके बाद जो भी है दो या तीन, फिर उसके बाद ये ये ये। तो ये ऑर्डर आप आंसर में देना। देखता हूं कौन कौन आंसर दे पाता है, उसी हिसाब से आनंद आएगा। क्योंकि बाईलिंगुअल होना चाहिए, मतलब बाईलिंगुअल भी नहीं, बायलेटरल होना चाहिए। बाईलिंगुअल तो क्या होगा ना, बायलेटरल, बाईलिंगुअल किसी को समझ में नहीं आता ना, तो वो इंग्लिश में जरूर देखें क्वेश्चंस को, काफ़ी फायदा मिलेंगी, है ना। तो बायलेटरल का मतलब आपको भी पीछे रिप्लाई करना है कि भाई मैंने ये क्वेश्चन कर लिया है सर, नहीं हो पाया तो भी कमेंट में बताएं कि नहीं हुआ। तो इसी से ही एक फीलिंग आएगी, क्वेश्चंस करने का आनंद आएगा। अब बात करते हैं अगले पार्ट की, जो कि है डिक्शनरी वाला। डिक्शनरी वाला मतलब क्या? डिक्शनरी वाला आपको कुछ वर्ड्स दे देगा इंग्लिश में, फिर आपको उसको ऑर्डर बनाना होगा। तो हेडिंग डाल लो डिक्शनरी, है ना, डिक्शनरी।
हिंदी में क्या बोलते हैं इसको, डिक्शनरी को, I don't know, मुझे भूल गया हूँ खुद भी। डिक्शनरी को हिंदी में क्या बोलते हैं कमेंट में बताना यार, भूल भूल आगे। चलो कोई नहीं, डिक्शनरी वाले वर्ड मैं आपको कहता हूं कि भाई डिक्शनरी कभी खोली है क्या? डिक्शनरी खोली है तो डिक्शनरी खोली है तो डिक्शनरी में आपको मैं जो वर्ड्स दे रहा हूं, कोई भी वर्ड्स दे दूंगा पांच, मुझे वो ऑर्डर चाहिए कि पहले आप पेज पलटे तो पहला वर्ड्स कौन सा आएगा, फिर पेज पलटोगे तो दूसरा वर्ड कौन सा आएगा, फिर पेज पलटोगे तो तीसरा वर्ड क्या आएगा। ये डिक्शनरी वाले क्वेश्चन होते हैं। जैसे सिंपल एक क्वेश्चन दूं कि आपको कहा है A A A double P L E apple, दूसरा क्वेश्चन दिया है बॉय, तीसरा कैट और चौथा डॉग। अब आपको ये क्वेश्चन दिया है तो अब आपको क्वेश्चन क्या करना है, आपको बताना है, ऑर्डर बताना है। तो आप समझ पा रहे होंगे कि भाई डिक्शनरी में सबसे पहले क्या आता है, ए आता है, उसके बाद क्या आता है, बी आता है, उसके बाद क्या आता है, सी आता है, उसके बाद क्या आता है, डी आता है। तो आप क्या कहोगे कि भाई डिक्शनरी में सबसे पहले तो एप्पल आएगा, उसके बाद क्या आएगा, बॉय आएगा, उसके बाद क्या आएगा, कैट आएंगी, उसके बाद क्या आएगा, डॉग आएगा। यही आपका ऑर्डर हो गया। This is your question का आंसर। अब इतना आसान तो क्वेश्चन देगा नहीं। आपको क्या ध्यान रखना है, आपको पहले ये समझो कि डिक्शनरी चलती कैसे है। डिक्शनरी ऐसे चलती है कि भाई पहले ए आएगा, ए के बाद भी मैं तीन तक लेके चलता हूं ए, फिर भी वापस ए आया, फिर उसके बाद मैं मान लेता हूं कि फिर ए आया, है ना। मैं तीन वर्ड्स तक, तीन अल्फाबेट तक चल के चल रहा हूं, फिर आगे ऐसा ही चलता रहेगा, आप समझ जाओगे, मुझे उम्मीद है। ए के बाद फिर वापस ए ए बी आएगा, फिर ए ए सी आएगा, इस तरह करते करते ए ए जेड आ जाएगा, है ना। फिर ये जेड वाली कहानी खत्म होगी, यहां का जेड खत्म होगा, तब जाके यहां पे वापस क्या बन पाएगा, बी बन पाएगा। फिर कहानी चलेंगी A B A, A B B, A B C, ऐसे चलते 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 फिर क्या आया होगा, ए बी जेड। फिर यहां से बी का क्या बनेगा, इसमें बन पाएगा बी बनेगा ए का। तो इस तरह अल्फाबेट चलते हैं। एक एग्जाम्पल से समझाने की कोशिश करता हूं, उससे और अच्छे से समझ में आएगा। इसमें कोई थोड़ी बहुत प्रॉब्लम रही होगी तो उस डाउट क्लियर हो जाएगा। उसमें आप समझना कि क्वेश्चन को अप्रोच कैसे करना है। मुद्दा क्या है, आपकी अप्रोच करने की शक्ति या अप्रोच करने का मेथड वो डिसाइड करता है कि आप क्वेश्चन कितने जल्दी कर पाएंगे, और आपकी प्रैक्टिस कि आपने उस तरह का क्वेश्चन पहले देख रखा होगा तो आपको वो नया नहीं लगेगा। नया कुछ नहीं आता एग्जाम में, आपने वो देख नहीं रखा तब आपको नया लगता है, है ना। आपने यदि देख रखा है, उस टाइप के क्वेश्चंस कर रखे हैं तो वो आपको नया नहीं लगता, आपका दिमाग सोचने में समय नहीं लगाता, इसलिए क्वेश्चन जल्दी हो जाता है। इसलिए आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन जरूर करें। हमारी हजार क्वेश्चन की एक सीरीज चल रही है साहब, हजार क्वेश्चन करेंगे हम मैथ के और रीजनिंग के, स्पेशली किसके लिए, Rajasthan Patwari के लिए। रीजनिंग वाले क्वेश्चन पटवारी के साथ साथ किसके लिए भी फायदेमंद है, अपने राजस्थान पुलिस के लिए भी फायदेमंद है। तो वो क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है। हजार क्वेश्चन में हर टाइप का क्वेश्चन डाल दिया मैंने, और आप जाके जरूर देखें प्लेलिस्ट में hundred question reasoning question, hundred reasoning question for Rajasthan patwari, hundred math, hundred नहीं thousand, sorry thousand math question for Rajasthan patwari. Daily दस दस क्वेश्चन का एक पैकेज मिलता है आपको, उसको आपको सोल्व करना होता है, खुद करें आप, आपको आनंद आएगा। चलो वापस टॉपिक पर आते हैं। मैं एक एग्जाम्पल लेता हूं आपके सामने, एग्जाम्पल से आपको समझ में आएगा कि आ, हम आखिर चाहते क्या हैं। तो एग्जाम्पल आपके सामने है, देखो वर्ड्स ले रहा हूं, इम्प्रेस, ठीक है साहब। दूसरा वर्ड है इम्प्रिंट, इम्प्रिंट, ठीक है साहब। तीसरा वर्ड है आपके सामने इम्प्रूव, इम्प्रूव, ठीक है साहब। चौथा वर्ड आपके सामने मान लो दे दिया है इम्प्रेस, ठीक है। चलो इन तीन वर्ड्स में देखते हैं, एक बार तीन वर्ड्स में देखते हैं ताकि हमारे समझ में आए कहानी, उसके बाद आगे चलें। आपको क्या करना है, देखो क्वेश्चन करने का तरीका समझो। आपको सबसे पहले पहला वर्ड देखना है, पहला वर्ड क्या है। यदि पहले वर्ड में ही अलग अलग आ जाए ना तो आपको उसको पहले वर्ड के हिसाब से देख लेना है कि भाई पहले आई है, आई मान लो यहाँ पे एक वर्ड था जो मान लो के से स्टार्ट होता था ना, काइट और एक वर्ड दिया हुआ है, ठीक है साहब। आपने छंटनी करी कि भाई आई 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 के, पहला वर्ड अलग दिख रहा है, के क्या आता है, आई के बाद आता है, है ना, I know पे, चलो वो कोड कोड में चले गए वापस, के आई के बाद आता है, तो आपको कुछ नहीं करना, आपको के तो लास्ट नंबर पे रख ही देना है, पहले आई वालों का सल्टीवाड़ा करना है, ठीक है सर। आई वालों को अलग आएगा, लास्ट में क्या आ जाएगा, के आ जाएगा। क्यों भाई, क्योंकि के आई से भी पहले बाद में आता है। ऐसे ही एक वर्ड और दिया हुआ होता है, मान लो बॉय दिया हुआ होता है, एक वर्ड बॉय और दिया हुआ होता है, तो आप देखते हैं यार पहला वर्ड यहाँ बी है, यहाँ आई है, आई है, आई है, के है, मतलब बी तो सबसे पहले आता है, तो बी को आप सबसे पहले रख देते हैं, फिर यहाँ पे सल्टीवाड़ा किसका करोगे, आई का करोगे। तो इस तरह क्वेश्चन को अप्रोच करना है। अब देखो यहां देखा मैंने आई इधर भी है, आई इधर भी है, आई इधर भी है, तो चलो कॉमन वालों को छोड़ दो, है ना। एम चेक करा, यहाँ पे भी एम है, यहाँ पे भी एम है, एम है, इसको भी छोड़ दो, इससे भी हमारा कोई फायदा नहीं होगा। आगे देखता हूँ पी है, पी है, पी है, कॉमन है तीनों में पी, इससे भी हमारा कतई कोई फायदा नहीं होने वाला। आगे देखता हूं आर है, इधर भी आर है, इधर भी आर है, तो इससे भी हमारा कोई फायदा नहीं है। इस तरह आपको एक एक बढ़ना है, एकदम बढ़िया क्वेश्चन लिया है मैंने आपके लिए, ठीक है सर। फिर आप चेक करते हो यहाँ पे क्या है, इस वर्ड में ई आ रहा है, यहाँ पे क्या आ रहा है, आई आ रहा है, और यहाँ पे क्या आ रहा है, आर आ रहा है। अब आपको पता चल जाएगा क्या ऑर्डर लगाना है आपको। आपको पता है ई सबसे पहले आएगा, फिर आई आएगा, फिर आर आएगा। तो डेफिनेटली ई कोड डिकोड वाला भी यूज करो, ई पाँच पे है, नौ पे है, अठारह पे है, तो आपको माइंड में आ जाएगा पहले पाँच फिर नौ फिर अठारह। तो इन तीनों में सबसे पहले कौन आएगा, वो आएगा साहब यही वर्ड आएंगे, इंप्रेस, फिर इम्प्रिंट, ठीक है साहब, अगला जो वर्ड है वो आ जाएगा इंप्रूव। तो ये आपका आंसर आ जाएगा। This is your order, this is your question का आंसर। I hope आप समझ पाए होंगे। इस तरह के क्वेश्चंस आपको मिलेंगे एग्जाम में। और कुछ कराता हूं ताकि आपको थोड़ा और अच्छे समझ में आए, ठीक है। एक क्वेश्चन और करते हैं। आपको ऑर्डर किसका बनाना है, एडिक्ट, एडिक्ट। अगला जो क्वेश्चन है वो है एडमायर, एडमायर। फिर है एडिशन, एडिशन। और अगला जो है वर्ड वो आपके लिए है एडमिशन। चलो एडमिशन। और अगला जो वर्ड है एक और ले लेते हैं अडल्ट, अडल्ट यही लिख देता हूं, A D U L T, adult, ठीक है सर। अब आपको इसको ऑर्डर बनाना है, तो सबसे पहले काम देखते हैं ए ए ए ए ए कोई काम का नहीं है हमारे, हम आगे चलेंगे। D D D, sorry D पहले वाला डी है, डी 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 कोई काम का नहीं है, इसमें हमें कोई अलग नहीं दिखा। आगे देखो again D again M, sorry, तो यहां पे हमें समझ में आ गया कि ये हमें डी दे रहा है, ये हमें एम दे रहा है, अगेन ये हमारे लिए डी दे रहा है, तीसरा वर्ड ये हमारे लिए एम दे रहा है और ये दे रहा है यू। तो इतने में हम पहले इनका तो अलग अलग करें तो हमें समझ में आ रहा है सबसे पहले कौन सा आता है, डी आता है, फिर एम आता है, फिर यू आता है। तो इस हिसाब से थोड़ा ऑर्डर लिख लो ताकि आपका क्वेश्चन कभी गलत नहीं होगा। डी वाले अलग लिख रहा हूं मैं, एडिक्ट और एडमिशन, एडमिशन, ये दो वर्ड तो आपके सबसे पहले आएंगे। क्यों? क्योंकि इनके पहले क्या आ रहा है, डी, और उसके बाद डी के बाद क्या आता है, एम। तो दो वर्ड जो एडमायर, एडमायर और एडमिशन, एडमिशन, ये वर्ड दो बाद में आएंगे। इन दोनों का ऑर्डर नहीं पता, इंटरनली कोई ऑर्डर नहीं पता, परंतु ये इसके बाद आएंगे। और लास्ट में क्या आ जाएगा, अडल्ट आ जाएगा। ये हमारा क्वेश्चन इतना तो सोल्व हो गया है। इतना हम देखते ही पूरा ना बनाओ, ऑप्शन में चेक करो कि अडल्ट किस में लास्ट में दिया हुआ है, एक में ही दिया हुआ है ना तो उसको चेक दो, क्यों समय आगे वेस्ट करना है, हमें तो क्वेश्चन बनाना है, तो ऑप्शन से चेक करना भी हमें साथ साथ में सीखना है। अडल्ट जिसमें लास्ट में है <clears throat> तो उसका आंसर दे दो। मान लो दो ऑप्शन में अडल्ट लास्ट में दिया है, तब क्या करेंगे देखो, अब देखो एडिक्ट यहां तक और एडमिशन यहां तक हमारा, सॉरी एडमिशन नहीं है यहाँ पे, वर्ड कौन सा था, एडिशन, सॉरी एडिशन, ठीक है साहब। अब एडिशन और एड यहां तक तो सेम है, फिर चेक करूंगा आई और आई, इन दो में ही चेक करूंगा क्योंकि इसमें अब नहीं जा सकता। इसमें क्यों जाना, क्योंकि ये तो एक जैसे हैं, इन दोनों को इंटरनली चेक करना है, इन दोनों को इंटरनली चेक करना है। तो आई आई, फिर देखा मैंने ये वर्ड मुझे दे रहा है सी, ये मुझे दे रहा है टी, तो पहले क्या आता है सी और टी, दो ही वर्ड है, तो पहले क्या आ जाएगा एडिक्ट। तो यहां का ऑर्डर बन चुका है एडिक्ट, और उसके बाद क्या आएगा एडिशन, ठीक है साहब।
इन दो का चेक करो तो एम यहां तक तो कॉमन ही है, फिर देखता हूं आई, आई यहां आ रहा है पी क्यू आर और यहां आ रहा है एस। मुझे पता है आर पहले आता है तो डेफिनेटली ये वर्ड पहले आ जाएगा, दिस इज एडमायर, और अगला क्या है एडमिशन। ठीक है साहब, ये बीच वाला काम नहीं भी करते तो भी काम कभी कभी बन जाता। मान लो दो जगह ऑप्शन में अडल्ट दिया हुआ है, आपने इन दो को चेक करा, आपको पता चला एडिक्ट सबसे पहले आ रहा है, एक ऑप्शन में एडिशन पहले दिया हुआ था तो वो गलत हो गया और एडिक्ट वाला सही हो गया, तो हमने ऑप्शन से बीच वाला काम छोड़ ही दिया, हमने बस ये चेक लिया एडिक्ट और एडल्ट दोनों फर्स्ट और लास्ट में है क्या, एक ही ऑप्शन में है तो वही सीधा आंसर हो जाएगा और उसको हम आंसर कर देंगे। इस तरह आप अपना समय भी बचा सकते हैं। I hope आपको समझ में आ गया होगा। कोई डाउट हो तो आप कमेंट में जरूर पूछना। उससे पहले क्वेश्चन और करते हैं, <clears throat> उसमें एडमायर हो गया ना ये, चलो एक क्वेश्चन और लेते हैं, उसमें आपको ऑर्डर बना के बताना है, फिर एक क्वेश्चन मैं आपको दूंगा, देखते हैं आप बना पाते हैं क्या। देखो <clears throat> ईच ईगल, ईच, फिर आपको वर्ड है अर्ली, सॉरी अर्ली, अगला वर्ड आपके लिए है अर्थ और फिर है ईगल। ये आपके वर्ड है। अब आपको इसको चेक करना है तो आप क्या करोगे, सबसे पहले ई, तो ई ई ई कोई काम का नहीं है, छोड़ो इसके रामायण। फिर देखो ए ए ए ए, ये भी हमारा काम का नहीं है। उसके बाद चेंज आ रहा है, ये हमें क्या दे रहा है, सी दे रहा है, ये हमें क्या दे रहा है, आर दे रहा है, ये भी क्या दे रहा है, आर दे रहा है, और ये क्या दे रहा है, जी दे रहा है। अब इस हिसाब से ऑर्डर बनाओ। हमें पहले पता है सी आता है तो ई सबसे पहले आ जाएगा, उसके बाद क्या आता है, जी आता है, तो अर्थ उसके बाद आ जाएगा। अब दो आर आर देने वाले हैं, इनको चेक करो, अब यही चेक कर डालो, इन दोनों का ऑर्डर देखेंगे। आर के बाद ये एल दे रहा है और ये टी दे रहा है, तो मुझे पता है एल पहले आता है, टी बाद में आता है, तो अर्थ के बाद क्या आ जाएगा, अर्ली आ जाएगा, और उसके बाद क्या आ जाएगा, सॉरी अर्थ था क्या, ईगल था, सॉरी ये वर्ड लिखने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही है, eagle earth, sorry eagle early, और फिर क्या आ जाएगा, अर्थ आ जाएगा। मतलब क्या समझे, पहले सी आया तो इसको चेप दिया, जी आया तो इसको चेप दिया, इन दोनों में आर आ रहा था तो इनका ऑर्डर चेक किया, किससे, अगले वर्ड से, अगले अल्फाबेट से, this is L this is T, तो हमें पता है एल पहले आता है तो अर्ली पहले आ गया, टी बाद में आता है तो अर्थ बाद में आ गया। ये आपका क्या हो गया, आंसर हो गया प्रॉपर। I hope आप समझ गए होंगे, इसमें आपको कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं रही होगी। तो ये तरीका होता है इसको करने का। चलो एक क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन आपको देता हूं, देखते हैं कौन बनाता है। फिर हम अगले चैप्टर की, सॉरी अगले लेक्चर में इसके खूब सारे क्वेश्चंस करने वाले हैं।
खूब सारे क्वेश्चन। क्लास कब लगेंगी ये मैं आपको कमेंट बॉक्स में क्या आपने फेसबुक पेज पे बता दूंगा। फेसबुक पेज की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, जाके उसको लाइक जरूर कर लें, नहीं तो फेसबुक पे सर्च कीजिए, क्या डायरेक्ट सर्च कीजिएगा KESHAV BHANU CLASSES, तो आपको kbc नाम से हमारा पेज मिल जाएगा। आप उसको लाइक कर दीजिएगा, आपको फायदा बहुत मिलेगा। बहुत सारा मटेरियल, क्वेश्चंस, बहुत सारी चीजें आपको वहां पे मिलती है। और ये क्वेश्चन करना है आपको, इसका आपको मुझे ऑर्डर बता देना है भाई क्या होता है, है ना, ताकि हम देखें कि आपको कितना समझ में आया है। फिर अगले क्वेश्चन में चलेंगे। नाम भी लिख देता हूं मैं, चलो क्या था यहाँ पे, एस ओ सी के एस है क्या, सॉक्स है क्या, ठीक है साहब। एक दो तीन चार पांच, ये आपका क्वेश्चन है। देखते हैं कौन इसका आंसर दे पाएगा। सही आंसर देना है मुझे कमेंट बॉक्स में। तो दो क्वेश्चंस आपको मिल गए हैं, वो करने हैं। ये दो टाइप के क्वेश्चन आते हैं किसमें, LOGICAL ARRANGEMENT में। कुछ बच्चे सोच रहे होंगे सर वो क्वेश्चन भी आते हैं ना कि बीच में से ये वर्ड्स हैं, तीन वर्ड से कोई सार्थक वर्ड बनाओ, वो अल्फाबेट टेस्ट का पार्ट है जो कि हम आगे पढ़ेंगे, है ना, वो अल्फाबेट टेस्ट है। ये ऑर्डर है। ऑर्डर में दो टाइप के क्वेश्चन होते हैं, एक तार्किक क्षमता वाले होते हैं और एक डिक्शनरी वाले होते हैं। दोनों तरीकों को आपको समझा दिया है। अगले लेक्चर में करेंगे क्वेश्चन। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दें। लाइक करने के साथ साथ एक काम करें, सब्सक्राइब करें। हमारी जो ऑडियंस देख रही है उसमें से 75% ऑडियंस ऐसी है जो सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। तो आप सब्सक्राइब क्यों नहीं करते हैं मुझे नहीं पता। आपको अच्छा नहीं लग रहा तो कोई बात नहीं, आप मुझे कमेंट करके बताएं कहाँ प्रॉब्लम आ रही है। अच्छा लग रहा है तो आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज बेल आइकन हिट करने से आपको नोटिफिकेशन मिल जाता है क्लास का। उम्मीद है आप सब्सक्राइब जरूर करेंगे, साथ साथ में बेल आइकन भी हिट करेंगे। क्लास कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताना, अच्छी लगी तो लाइक कर देना, फेसबुक पे भी जुड़ जाना। मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अलविदा। जय हिंद, जय भारत।